नमस्कार जैशीक्रशन मेज जय गुपता इस वीडियो में मैं अदिक मास यपिष्णतम मास के दूसरे दिन की कथा लेकर आई हूं दूसरे दिन का अध्याय और उसका महत्तम में हम इस वीडियो में देखेंगे दूसरे अध्याय में भगवान से नारद मुनी परोपकार के लिए प्रशन करते हैं वो हम इस अध्याय में देखने वाले हैं सूच जी बोले हे रिश्यो में भी शुक्रदेव जी के मुख से राजा परिक्षित को श्रीमत भगवत की परम मौक्ष देने वाली कथा को सुनकर और राजा की मौक्ष प्राप्ति को देखकर उनकी क्रपा से यहां आया हूँ जहां आप सब दिख्षित ब्रामनों के धर्म यग्य कार्य में प्रयत्न शिल हुए लोगों के दर्शन कर कतार्थ हो गया हूँ रिशीगर्ण बोले हे सूच जी अनान्य बातों को छोड़कर आप हमें वेद्व्याज जी के मुक्ष सुनी हुई अपुर्व कथा सुनाईए जो सार कावी सार महाशरेष्ट तथा आत्मा को भी प्रसंद करने वाली अमरत से भी उत्तम पुन्यदाईनी कथा है उसका पान कराईए सूच जी बोले रिशीओ मेरा अहो भाग ये है कि आपने मुझसे गूर अम्यत कथा को पूछा अब मुझे जो कुछ ग्यान है उसके अनुसार जैसा वेद्व्याज जी के मुक्ष सुना वह सब सुनाता हूँ एक समय नारत जी नर और नारायन के आश्रम पोचे वहाँ बहुत से सिद्ध देवता और तपस्वी भी रहते थे वहाँ बेर, रुद्राक्ष, आवले, बिल्व, आम, आमृतक, कपित, जम्बू, कदम, आदी अनेक प्रकार के व्रक्ष लगे हुए थे वहाँ विश्णु भगवान के चर्णों में द्रवी भूत, गंगा और अलकनंदा भी बह रही थी वही महामुनी नारत जी लोक्चिंतन करते हुए जा पहुचे परव्रम्म में मन लगाए हुए जितेंग्रिये नारत जी के संपोन शरीर से प्रभाचिटक रही थी तब नारत जी ने तपस्वी नारायन को साष्टांग प्रणाम कर इस्तूती करते हुए कहा हे देवादी देव, संसार के स्वामी, दया सिंधू, आप सत्य वति हो, ती सत्य हो, सत्य के सार रूप हो, और सत्य से उत्पन्न हो हे सत्यो येन, आपको नमस्कार है, मैं आपकी शरन में आया हूँ, आपका यह तप संसार को शिक्षा देने वाला तथा मर्यादा को रखने वाला है यदि आप तपस्या ना करे, तो पुन्यात्मा और पापियों से व्याप्त यह प्रत्वी, कल्यूग में जिसे एक व्यक्ती के पाप करने से रसातल में चल जाती है, वैसे ही एक व्यक्ती के पुन्य करने से तर जाती है यह आपका पुन्य प्रभाव हुई है जिसके बल पर यह प्रत्री टिकी हुई है पहले सत्यू गादी ने जैसे एक व्यक्ती पापा चरन करता था तो सभी व्यक्ती पापी हो जाते थे परन्तु कल्यूग में केवल करता ही पुन्य और पाप का भागी होता है यह सब आपके तपका प्रभाव है हे बगवन कल्यूग में सब पापियों के मन विशय भोगों में आ सकते हैं अता इस्त्री पुत्रादी के मोह में फसे हुए प्राणियों का हित करने वाले जिससे मेरा भी हित हो ऐसा कोई उपाए मुझे बताईए क्योंकि मैं आपके मुखारविन से कुछ सुनने की इच्छा से ब्रहम लोक से यहां आया हूँ वेद भी बताते ही कि भगवन विश्णू उपकार के प्रेमी है इसलिए संसार के उपकार के लिए उस सारूप कथा को कहिए जिसको सुनने मात्र से ही जीव निर्भय पत को प्राप्त हो नारद जी के वचन सुनकर रिशी नारायन मुस्कुराते हुए संसार को पवित्र करने वाली उत्तम कथा को कहने लगे हे नारद तुम्द्रज गोप्यों के मुखरूपी कमल के लिए ब्रमर्तुल्य रसिक शिरोमनी रासेश्वर भगवान श्री क्रिश्न चंद्र बंदावन बिहारी की पुन्यमाई कथा को सुनिए हे वत्स जो संसार की पलवर में रचना करने में समर्थ है उनके कामों का वर्णन कोई नहीं कर सकता इस संसार के सार रूप भगवान के अगम्य चरित्र को तुम भी बली प्रकार जानते हो जो वानी से भी परे है तो भी में तुमारे सामने पुर्शोत्तम भगवान के दारिद्र एवं बेदब्य को दूर करने वाले उत्तम किर्ती और पुत्र तथा मोक्ष को देने वाले अद्बुत महात्तम्य को वर्णन करता हूँ नारज जी बोले हे भगवन यहाँ पुर्शोत्तम नाम के कौन से देवता है उनका क्या महात्तम्य है यहाँ सब मुझे विस्तार से बताईए सूद्जी बोले श्री नारायन नारज जी के इन वचनों को सुनकर एक घड़ी के लिए मन एक आग्र कर पुर्शोत्तम देवता का परिचे देते हुए बोले पुर्शोत्तम नाम एक मास का नाम है जिसके स्वामी क्रपासिंदु भगवन पुर्शोत्तम ही है यह पुर्शोतम मास कोन सा मास है जिसके स्वामी दया सिंदू पुर्शोतम केसे हुए सो मुझे कपा करके बताईए इस मास का क्या स्वरूप है क्या विधान है व्रत में क्या करना चाहिए कैसे इसनान करना चाहिए क्या दान करना चाहिए जब पूजा पाठ आदी का क्या साधन है जिसके करने से कौन से देवता प्रसंद नोकर क्या फल देते हैं इसके अतिरिक तो और जो भी सार हो वरसम मुझे बताईए क्योंकि दीन वत्सल सादूजन मनुश्य के हित के लिए उपदेश बिना पुछे भी दे देते हैं इस प्रत्वी पर जो लोग दूसरों के भागी के सहारे चलते हैं वे दरिद्री, दुखी, रोगी होते हैं और पुत्र की इच्छा करने वाले होते हैं जिन में कोई जड, गुंगे, घमंडी, मूर्ख, कुचाली यने मेलेव फटेवस्त पहनने वाले नास्तिक, लंपट, नीच, अतिवरद, पराई नुकरी करने वाले, निराश, मनोरत पुर्णन होने वाले पराक्रम हीन, कुरूप, रोगी, कुष्ठी, अंगहीन, अंदे, आदी होते हैं तथा कोई इस्ट मित्र वियोगी, कोई इस्त्री पुत्र आदी से दुखी, कोई माता पिता से हीन, कोई सुखदुख से ग्रसित, कोई दुर्बल, तो कोई मनोवांचित वस्तु से रही थे हे भगवन, ऐसे मनुष्य कुछ पुन्य करके, सुनकर तथा पढ़कर, और आचरन करके इन कष्टों से छूट जाए, ऐसा कोई सरल उपाए बताईए विद्वापन, बांचपन, लूले लंगरे, मानसिक कष्ट, रक्त, पितरोग, म्रगी, शेरोग, भगंदर, ब्रवासीर, पत्री, संग्रणी, खुजली, आदी रोगों से ग्रसित, अन्य विविद दोशों में मैं लोगों को देखकर बड़ा दुखी होता हूँ इसलिए हे करपा सिंदू, आप मेरे उपर करपा कीजिए, और मेरे अंतर करण की शांती के लिए, हे सरवग्य, सब तत्वों के ग्याता, कोई लोग कल्यान का उपाए भली बाती समझा कर कहिए, सूद्जी बोले हे नारच जी के इस संसार के हिट करने वाले प्रशन को सुनकर देवादी देव, श्री नारच चंद्रमा के समान शांती देने वाले मदूर्शब्द कहते हुए बोले, इती श्री पुर्शोतम मास कथा दिती है, अध्याय समाप्त आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिये, अभी तक हम अब आपने मेरे चैनल को सब्सक्राब के जिये, बेल आइकन को हिट कीजिये, ताकि मेरे नए वीडि़ियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत अप्राप्त हो, हिंदू धर्म, संस्क्रती, तीश्तिहार, व्रत, गथारिती, रिवाजित्यादी जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए जय शिक्रेज